आज हम राजस्थान की प्रसिद्ध दाल बाटी चूरमा की recipe बनाकर तैयार करेंगे। ये दाल बाटी चूरमा खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। राजस्थान में तो ज़्यादातर सभी त्योहारों पर, फंक्शन में दाल बाटी चूरमा बनाए जाते हैं। आजकल ये दाल बाटी चूरमा सभी जगह बहुत पसंद करे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन्हें बनाना। तो सबसे पहले हम बाटी तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक बोल में दो कप गेहूं का आटा डाला है और इसमें डाला है मैंने आधा कप सूजी। सूजी यहाँ पर अगर आपके पास मोटी हो तो आप वो ले लेना, बहुत अच्छी रहेगी। मैंने इसमें आधा चम्मच डाला है नमक और आधा चम्मच डाला है बेकिंग सोडा। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। अब अपनी बाटी को बहुत ही खस्ता क्रिस्पी बनाने के लिए हमें इसमें डालना है घी। तो मैंने आधा कप घी लिया है, इसमें से अभी आधा इसमें डाला है और इसे हम पहले अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं और ज़रूरत के अनुसार फिर हम इसमें और घी ऐड करेंगे। तो बहुत अच्छी तरीके से इसे मिक्स करें। मोयन बहुत ज़रूरी है बाटी को एकदम खस्ता बनाने के लिए। तो यहाँ इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन अभी ये कम है, अच्छी तरीके से बंद नहीं रहा है ये, तो हम इसमें और घी डालेंगे। ये जो मेरे पास बचा था उसमें से मैंने और घी डाल दिया। केवल दो चम्मच के करीब घी कप में बचा है, बाकी का मैंने सारा घी इसमें डाल दिया है। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह मैंने इसे मिक्स कर लिया। अब हम इसे बांध कर देखेंगे, अगर ये बंध जाएगा तो इसका मतलब मोयन परफेक्ट है। ये बंध रहा है तो मोयन परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और इसका डो तैयार कीजिए। पानी मैंने नॉर्मल लिया है, कोई गर्म ठंडा पानी नहीं है, नॉर्मल पानी आपको लेना है। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट डो लगाकर तैयार करना है। डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, जैसा डो हम पूरी वगैरह के लिए लगाते हैं उससे हल्का सा सॉफ्ट करेंगे बस। रोटी जैसा डो हमें नहीं तैयार करना है, रोटी से हार्ड रखना है इस डो को। ये डो तैयार कर लिया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे और 10 मिनट बाद बाटी बनाएंगे। अब डो को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छी तरह सेट हो चुका है। तो एक बार और हम इसे इस तरीके से चिकना कर लेते हैं, हाथों से लोच लगा लेते हैं इसमें। अब डो बाटी बनाने के लिए पूरी तरह तैयार है। तो बस इससे हम लोइयाँ तोड़ना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैं मीडियम साइज़ की लोई तोड़ रही हूँ, बहुत ज़्यादा मोटी लोई हमें नहीं तोड़नी है। और इस तरीके से इसे गोल गोल करें और फिर इसे इस तरह आपको फैलाना है। बीच में जैसे गड्ढा सा बना लेना है आपको, कटोरी का सा शेप। और अब इसे इस तरह आपको बंद करना है, जैसे हम पराठा वगैरह स्टफ पराठा बंद करते हैं ना, इस तरीके से। इससे क्या होगा, ये अंदर से होलो रहेगी और बहुत ही अच्छी बाटी आपकी बनके तैयार होगी। अब इसे गोल गोल कर दें। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये बाटी बन गई। अब मैं एक और बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह लोई बनाई और इसे इस तरह हमने फैलाया और फिर हमने इसे जैसे कि हम स्टफ पराठा पैक करते हैं ऐसे ही पैक किया है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से कर दिया। यहाँ पर हमें इसे एकदम चिकना करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाटी इसी तरह की अच्छी लगती है। अब इसे मैंने गोल गोल कर दिया और बस इसे हम प्लेट में रखेंगे।
आज मैं अप्पम मेकर में बाटी बना रही हूँ। अप्पम मेकर को मैंने गैस पर रख दिया है, गैस का फ्लेम लो किया है और अप्पम मेकर को मैं घी लगाकर चिकना कर रही हूँ। आप चाहें तो अप्पम मेकर में, कुकर में, कढ़ाई में किसी में भी बाटी बना सकते हैं, सब में अच्छी बनती है। अब जो बाटी हमने बनाकर तैयार किए हैं उन्हें हम इसमें रखेंगे। अप्पम मेकर में बाटी बनाते समय इनका साइज़ ज़्यादा बड़ा ना रखें, क्योंकि अभी ये फूलेंगी तब थोड़ी और मोटी हो जाएंगी। अब इस तरह मैंने ये सारी बाटी रख दी हैं और गैस का फ्लेम मैंने लो किया है और लो फ्लेम पर इन्हें पकने देते हैं। बीच-बीच में हर दो तीन मिनट बाद हम इन्हें पलट देंगे। अब यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं तो मैं इन्हें पलट रही हूँ क्योंकि ऊपर से हल्का सा इनका कलर चेंज हो गया है। तो ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा देंगे। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो मत लगाइए, लेकिन मैं थोड़ा-थोड़ा इसमें घी लगा रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छी तरह ये सिक्के तैयार होंगी। अब इन्हें मैं पलट देती हूँ। ये देखिए नीचे से हल्की हल्की ये सिक गई हैं। अब सारी बाटी हमें इसी तरह पलटनी है। बहुत ही अच्छी सिक्के तैयार होती हैं इसमें बाटी, एकदम खस्ता आपकी ये बाटी बनके तैयार होंगी। ये देखिए सारी बाटी मैंने पलट दी और अब इसे हम फिर कवर कर देते हैं और हर दो तीन मिनट में हम इसे पलटते रहेंगे। थोड़ा-थोड़ा घी लगा दिया है इनके ऊपर। इस तरह इनको हमें पंद्रह मिनट तक इसमें पकाना है। पंद्रह मिनट में अच्छी तरह बन जाती हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दाल बाटी चूरमा एक ऐसी recipe है जो बच्चों को, बड़ों को, सभी को पसंद आती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है ये दाल बाटी चूरमा। अब इन बाटी को हमें सभी तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसी तरह पलट पलट कर सेक कर तैयार करना है। ये आप देख सकते हैं कि इनका कलर चेंज होता जा रहा है, सभी तरफ से अच्छा कलर आता जा रहा है हमारी बाटी का और बाटी एकदम खस्ता बन रही है। ये इनमें जो क्रैक्स आ रहे हैं उन्हीं से पता लग रहा है। हर थोड़ी देर में हमें इनको पलट देना है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इनका कलर आ गया है, बहुत ही अच्छी हमारी बाटी बनके तैयार हो रही हैं। ये देखिए बाटी पूरी तरीके से अच्छी तरह सिक चुकी हैं, सब तरफ से अच्छा कलर आ गया है इनका। तो बस अब इन बाटी को हम निकाल लेंगे और, और बाटी बनाने रख देंगे। तो ये बाटी मैंने प्लेट में निकाल ली है और अभी हमें इन बाटी के लिए एक ख़ास काम और करना है, वो तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बाटी की recipe है। वो काम ये है कि इन बाटियों को हमें घी में डिप करना है, तभी तो बनेंगी हमारी राजस्थानी बाटी। तो ये देखिए इस तरीके से बाटी को आपको घी में डालना है ताकि इसे ये अच्छी तरह घी को सोख लें और तभी ये बाटी बहुत ही टेस्टी लगेंगी। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस बहुत ज़्यादा हैं तो आप घी कम लगा सकते हैं या बिना घी के भी तैयार कर सकते हैं। अब एक डेढ़ मिनट तक इन्हें घी में रहने के बाद इस तरीके से फिर आप इन्हें घी में से निकाल लें और फिर बाकी की और बाटी इसी तरह तैयार करें। अब हम दाल बनाएंगे तो इसके लिए मैंने ये दाल ली है। मैंने पांच तरह की दाल ली हैं, अरहर की दाल, उड़द की काली दाल, मूंग की पीली और हरी दाल और चना दाल। आपके पास जो भी दाल हो वो आप ले सकते हैं। मेरे पास ये पांच तरह की थी तो मैंने ये थोड़ी-थोड़ी ले ली हैं। अब दालों को अच्छी तरीके से धोकर आधा घंटे भिगो दें और आधा घंटे बाद मैंने दाल को अच्छी तरीके से धोकर पानी में से निकाल लिया है और अब ये सारी दाल मैंने कुकर में डाल दी है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर इसमें दो ग्लास पानी डाल रही हूँ।
और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक और इसमें हम डालेंगे एक से दो चम्मच घी। और अब हमें अच्छी तरीके से सबको मिक्स कर देना है और कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और इसमें हम तीन सीटी आने देंगे। तीन सीटी आने के बाद जब चौथी सीटी आएगी तब हम गैस बंद कर देंगे और जब पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाएगा तब हम इसे ओपन करेंगे। अब यहाँ पर ये दाल उबल चुकी है, ये देखिए प्रेशर ख़त्म होने के बाद मैंने कुकर खोला है, दाल पूरी तरह तैयार है। तो बस अब हम दाल को छौंक लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल डाला है, टू टेबल स्पून ऑयल डाला है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डालें जीरा और जीरा तड़कने के बाद मैंने इसमें डाली है हींग और अब इसमें डाली है बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को अच्छी तरीके से हम भून लेते हैं।
एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने ऐड की है, चार पांच लहसुन की कलियां जिनको घिस के डाला है, एक इंच का अदरक का टुकड़ा इसे भी घिस के डाला है और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेनी है। जब ये प्याज इस तरह भून के तैयार हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो बारीक कटे हुए टमाटर लिए हैं, वो इसमें ऐड कर दिए हैं।
और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक यहाँ पर आप ध्यान से डालें क्योंकि दाल को उबालते समय भी हम नमक डाल चुके हैं, तो थोड़ा सा नमक डाला है, इससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इस तरीके से टमाटर को मैश करते हुए आपको पका लेना है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, क्योंकि हम दाल उबालते समय भी डाल चुके हैं तो इसलिए मैंने आधा चम्मच से कम डाला है अब हल्दी पाउडर। अब ये सब मसाले इसमें अच्छी तरह मिक्स कीजिए और मसालों को थोड़ा सा आप भून लीजिए। अभी हम दाल बनाने के बाद चूरमा भी बनाकर तैयार करेंगे। पहले हम दाल में छौंक लगा लेते हैं। तो यहाँ पर अब ये जो टमाटर हैं अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, मसाले भुन चुके हैं। तो जो दाल हमने उबाल के तैयार की थी वो हमें इसमें डाल देनी है। तो ये दाल इसके अंदर मैंने डाल दी है और अब इसे अच्छी तरीके से आपको मिक्स करना है। और दाल को अब हमें इसी तरीके से चार पाँच मिनट तक पकाना है। अगर आपको इस समय दाल गाढ़ी लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी गर्म करके डाल दीजिए। अब दाल को चार पाँच मिनट हो चुके हैं पकते हुए, तो मैंने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाला है, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डाला है। इसे अच्छी तरीके से आप मिक्स कर दें। और अब आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और अब हम दाल में एक स्पेशल तड़का लगाएंगे।
अब मैंने गैस पर एक तड़का पैन रखा है और इसमें मैंने डाला है ढाई चम्मच घी और घी को अच्छी तरीके से आप गर्म होने दीजिए। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें डालें दो साबुत लाल मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा तड़का बनेगा और हमारी दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा।
इस तड़के में अब आप ऐड कीजिए एक से डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा दाल का, बट ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और इस तड़के में आप डालिए एक चम्मच कसूरी मेथी।
अब इस सबको मैंने थोड़ा सा भून लिया है। अब ये तड़का तैयार है, इसे आप दाल में डाल दीजिए। बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट हो जाएगा आपकी दाल का। बहुत यमी आपकी होटल जैसी ये दाल बनके तैयार होगी। अब इसमें डालें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब ये आपकी दाल बनके तैयार हो गई है। इसे ढककर आप अलग रख दीजिए।
अब हम चूरमा बनाएंगे तो इसके लिए जो हमने बाटी तैयार की थी उन बाटी में से मैंने सात आठ बाटी ली हैं। ये सात आठ बाटी मैंने बचा ली थी, इनको घी में डिप नहीं किया था, तो बिना घी में डिप की हुई ये बाटी हमें तोड़कर मिक्सी के जार में डाल देनी है
और इन्हें हमें पीस लेना है, दरदरा पीस के तैयार करना है इन्हें। तो यहाँ पर मैंने ये इसे पीस लिया है, दरदरा पीसा है, बारीक हमें इसे नहीं पीसना है क्योंकि चूरमा दरदरा ही टेस्टी लगता है। अब इसे मैं एक बोल में निकाल लेती हूँ। और अब मैं यहाँ इसमें डाल रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, थोड़ी सी किशमिश, काजू और बादाम। काजू बादाम को मैंने कट कर लिया है। अब इसमें डाली है दो तीन इलायची दरदरी कूट कर। अब मैंने लिया है आधा कप बूरा, वो इसमें डाल दिया है। आप बूरा ले सकते हैं या चीनी को मिक्सी के जार में डालकर पीस कर इसका पाउडर तैयार करें, वो भी इसमें डाल सकते हैं।
अब बूरा या तगार आप जो भी डाल रहे हैं उसको इसमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इसमें मीठा आप स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये सुपर टेस्टी चूरमा बनके तैयार हो रहा है।
अब इसमें बूरा मिक्स करने के बाद हमें इसमें डालना है घी। तो मैंने यहाँ पर इसमें डाला है अभी छः चम्मच घी और ज़रूरत होगी तो फिर थोड़ा सा और ऐड करेंगे। अब इस घी को इसमें अच्छी तरीके से आप मिक्स कीजिए। ये देखिए बहुत ही अच्छा चूरमा बन गया, एकदम परफेक्ट है इसमें घी। अगर आपको कम लग रहा है तो आप इसमें एक दो चम्मच डाल सकते हैं, पर मेरे हिसाब से ये बिल्कुल ठीक है। तो बस अब हम तैयार कर लेते हैं हमारी बहुत ही स्पेशल rajasthani thali. तो ये दाल की कटोरी थाली के अंदर, और ये चूरमा, और ये हमारी बहुत ही अच्छी खस्ता खस्ता बाटी। अब आप भी अपने घर पर ये बाटी चूरमा ज़रूर बनाएं। अगर recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें। अभी मैं आपको ये तोड़ के दिखा देती हूँ, बाटी अंदर तक सिककर तैयार हुई है, बहुत ही खस्ता बनी है। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।